आज की इस वीडियो में आपको एक न्यू जॉब और वैकेंसी की अपडेट देने वाला हूं, जो कि आ रही है TNPSC Recruitment 2022 की तरफ से। इसमें 625 वैकेंसी है, परमानेंट जॉब होने वाली है, आपको फ्रेशर्स एलिजिबल है, सैलरी आपको छप्पन हज़ार एक सौ पर मंथ आपको मिलने वाली है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के एंड तक जरूर देखते रहिए। लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिनसे कि टेक्निकल फील्ड की जो भी सारी वैकेंसीज आती है इस चैनल पर आपको मिलती रहती है। साथ ही टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर छोटा मोटा कोई भी अपडेट आता है तो वहाँ पर मैं पोस्ट कर देता हूँ, जहाँ से आप लोग आसानी से नोटिफिकेशन पा करके डाउनलोड करके देख सकते हो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो वैकेंसी आ रही है तमिलनाडु पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से ये वैकेंसी अनाउंस की गई है। आगे बढ़ने से पहले डिटेल्स में बताने से पहले मैं आपको इसमें बता दूं कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट है जो बी बी टेक कर रखे हैं, इसमें वैकेंसी है असिस्टेंट इंजीनियर के पोस्ट पे परमानेंट जॉब आपको होने वाली है और आपको लगभग लगभग सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल ब्रांच में आपको इसमें वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। और इसमें डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी नहीं है। टोटल नंबर ऑफ जो वैकेंसी है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा वैकेंसी असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए है, 307 पोस्ट के लिए। अलग अलग डिपार्टमेंट में भी आपको यहाँ पर सिविल के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। उसके बाद मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वालों के लिए इसमें वैकेंसी है, जिसमें छप्पन हज़ार एक सौ से दो लाख पाँच हज़ार सात सौ तक आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। तो डिटेल्स में चर्चा करेंगे, उससे पहले एक चीज़ और इसमें कि आपका तमिल लैंग्वेज जानना ज़रूरी है, उसके बाद आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर ये सभी चीज़ अगर आप लोग फुलफिल करते हैं तो वीडियो के एंड तक जरूर देखिए, नहीं करते हैं तो वीडियो को लाइक करके छोड़िए, जिनसे कि मुझे मोटिवेशन मिले आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी जॉब और रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन लाने के लिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिटेल्स ऑफ वैकेंसी की। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसमें name of the post, name of the service और नंबर ऑफ वैकेंसी और स्केल ऑफ पे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें कि automobile engineer, junior electrical inspector, assistant engineer agriculture, उसके बाद assistant engineer highway department, assistant director of industrial and safety and health के लिए, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट में, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल पीडब्ल्यूडी में, और उसके बाद जनरल फोरमैन, टेक्निकल असिस्टेंट और assistant engineer rural development and Panchayati Raj department में। इसमें आपको सभी में टोटल मिला करके 625 पोस्ट के लिए वैकेंसी है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट्स डेट्स एंड टाइम की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं डेट ऑफ नोटिफिकेशन चार चार दो हज़ार बाईस का है, लास्ट डेट ऑफ सबमिशन तीन पाँच दो हज़ार बाईस का है और रिटन एग्जामिनेशन का भी टेंटेटिव डेट यहाँ पर दे दिया गया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं पेपर वन और पेपर टू का अलग अलग डेट एंड टाइम यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर देख सकते हैं एज लिमिट में आपको पहले दिया गया है एज लिमिट एक सात दो हज़ार बाईस के अनुसार से अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पर अपर एज लिमिट दिया गया है। यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियर के लिए थर्टी टू ईयर्स और यहाँ पर अलग अलग पोस्ट के लिए इसमें थर्टी सेवन और थर्टी टू ईयर्स इसमें दिया गया है। इसमें आपको मैक्सिमम एज लिमिट दिया गया है और मिनिमम तो एटीन ईयर्स आपका होना ही चाहिए। उसके बाद बात करते हैं इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो देख सकते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चार चार दो हज़ार बाईस के अनुसार आपका कंप्लीटेड होना चाहिए, जिनमें कि पहला नंबर में है ऑटोमोबाइल इंजीनियर के लिए। इसमें आपका डिग्री अगर आप लोग ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में या मैकेनिकल इंजीनियरिंग में कर रखे हैं state board of technical education and training Tamil Nadu से, तो आप लोग इसमें एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे बात करते हैं जूनियर टेक्निकल इंस्पेक्टर की, तो इसमें आपका अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में कहीं से भी, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वन ईयर का अप्रेंटिसशिप यहाँ पर आपको रहना चाहिए। उसके बाद है असिस्टेंट इंजीनियर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, तो इसमें आपका बी बी टेक होना चाहिए एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में। और में करके दिया गया है, अगर आप लोग B B tech mechanical civil automobile में कर रखे हैं तो भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है असिस्टेंट इंजीनियर हाईवे डिपार्टमेंट में, इसमें B B tech civil engineering से आपका होना चाहिए। उसके बाद है इसमें देख सकते हैं डिग्री इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग और प्रोडक्शन इंजीनियरिंग और इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियरिंग और टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी, तो ये सबसे कर रखे हैं तो एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। इसमें देख सकते हैं B degree in civil engineering या स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग। उसके बाद जो है आपका नीचे में दिया गया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल टेक्नोलॉजी। तो ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग कर रखे हैं बी बी टेक तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपका तमिल लैंग्वेज आपका जानना ज़रूरी है, जो कि आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं। Knowledge in Tamil, applicant should possess adequate knowledge in Tamil, तो ये इसमें मेन क्राइटेरिया रखा गया है। इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इसमें वन टाइम रजिस्ट्रेशन का फ़ी जो है वो है एक सौ पचास रुपये का। अगर आप लोग इससे पहले कभी इस वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो आपको विद इन फाइव ईयर्स इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी, आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी पे नहीं करने होंगे, एग्जामिनेशन फ़ी ओनली पे करने होंगे जो कि दो सौ है। अगर आप लोग पहली बार के लिए इस पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए जाइएगा तो ये दोनों मिला करके आपको इसमें एप्लीकेशन फ़ी तीन सौ पचास रुपये पे करने होंगे। उसके बाद स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन जो भी आपका है ऑब्जेक्टिव टाइप में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। डिटेल्स में सभी कुछ यहाँ पर लिखा गया है, तो आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, इसमें सभी कुछ दिया गया है। एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग सिटी और कोड बनाया गया है, जो कि आपको तमिलनाडु का ही अलग अलग यहाँ पर दिया गया है लोकेशन, इसी पर आपका होने वाला है। अब बात करते हैं हाउ टू अप्लाई, इसको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए इसके ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग सीधे इसको अप्लाई कर पाओगे। बात करते हैं इसका लास्ट डेट की, तो last date of submission of application फिर से मैं एक बार बता देता हूँ, तीन पाँच दो हज़ार बाईस है। इस डेट तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। इसमें पीडीएफ में और भी चीज़ इसमें दिया गया है जिसको कि आप लोग डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। डिटेल्स में इसमें सिलेबस भी दिया गया है, तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा डाउनलोड करने के लिए, क्लिक करके आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मेन इन्फॉर्मेशन मैंने बता दिया। अगर आपके मन में फिर भी कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।